Hello guys, welcome to my channel Gadgets of Ayurveda and health tips में। तो चलिए चलते हैं टॉपिक में। आज की टॉपिक है पचास की उम्र के बाद भी नहीं कमज़ोर होगी हड्डियाँ, आज से ही खाना शुरू कर दे ये पांच फूड्स। कौन सी है ये पांच फूड्स, जानने के लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना। एक हेल्दी डाइट की मदद से आप लंबे समय तक अपनी हड्डियों को मजबूत रख सकते हैं। उम्र बढ़ने के साथ हड्डियों की सेहत को बनाए रखना किसी चुनौती से कम नहीं है। विशेषकर पचास साल के बाद हड्डियों में कमजोरी, ऑस्टियोपोरोसिस और अन्य समस्याएं आम हो जाती है। ऐसे में सही पोषण बहुत ज़रूरी हो जाता है। हड्डियों को मजबूत बनाए रखने के लिए डाइट में कौन से फूड शामिल करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हो सकता है, यह आप जान सकते हैं। दूध और डेयरी उत्पादों जैसे दही और पनीर कैल्शियम के बेहतरीन स्रोत है और कैल्शियम हड्डियों की मजबूती के लिए आवश्यक है। इसके अलावा डेयरी प्रोडक्ट में विटामिन डी भी होता है जो कैल्शियम के अवशोषण में मदद करता है। अगर आप डेयरी प्रोडक्ट का सेवन नहीं करते हैं तो सोया दूध या बादाम का दूध जैसे विकल्प भी अच्छे हैं। पालक, मेथी, सरसों और अन्य हरी पत्तीदार सब्जियां विटामिन के, कैल्शियम और मैग्नीशियम से भरपूर होती है। ये पोषक तत्व हड्डियों की संरचना को मजबूत बनाने में मदद करते हैं। विटामिन के हड्डियों के स्वास्थ्य निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ब्रोकोली न केवल एक सुपर फूड है बल्कि ये हड्डियों के लिए भी बहुत फायदेमंद है। इसमें कैल्शियम, विटामिन के और फोलेट की मात्रा अधिक होती है। ब्रोकोली का सेवन हड्डियों के घनत्व को बढ़ाने में मदद करता है। बादाम, अखरोट, चिया सीड और तिल के बीज हड्डियों के लिए आवश्यक कई पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। इनमें calcium, omega three fatty acid और मैग्नीशियम की अच्छी मात्रा होती है। रोजाना एक मुट्ठी नट्स का सेवन करने से हड्डियों की सेहत में सुधार होता है। सामन, सार्डिन और ट्राउट जैसी मछलियाँ ओमेगा थ्री फैटी एसिड और विटामिन डी का अच्छा स्रोत होती है। विटामिन डी हड्डियों के लिए बेहद आवश्यक है क्योंकि ये कैल्शियम के अवशोषण में सहायता करता है। सप्ताह में दो बार मछली का सेवन करने से हड्डियों को मजबूती मिलती है। तो गाइस, हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए आप ये सब फूड को डेली डाइट में शामिल ज़रूर करें। तो गाइस, आज की वीडियो में यही पे एंड करती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छा और हेल्पफुल लगता है तो like, share, comment and subscribe ज़रूर करना। मिलती हूँ और एक इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ।